Hello friends, welcome to all my dear divine soul family. आज के वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपसे बात करूंगी कि अपने twin फ्लेम के साथ टेलीपैथिकली स्ट्रॉन्ग कनेक्शन कैसे बिल्ड करें। कुछ लोगों का नेचुरली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता है उनके twin फ्लेम के साथ, काफ़ी स्ट्रॉन्ग टेलीपैथिक कम्युनिकेशन होता है, लेकिन यहीं पे कुछ लोग बात करते हैं कि उनका कनेक्शन थोड़ा सा स्लो है या उनकी बात उनके डीएम तक पहुंच नहीं पाती है या फिर पहुंचती होगी तो उनको पता नहीं चलता है, या उनके डीएम के थॉट्स या डीएम की करंट कंडीशन, उनकी एनर्जी उनको ज़्यादा क्लियर नहीं पिक हो पाती है, क्लियर नहीं पता चल पाता है। तो आज मैं आपसे दो मेथड शेयर करूंगी जिससे कि आप अपना और अपने twin फ्लेम की एनर्जी का बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड क्रिएट कर सकते हैं, अपना फाइव डी कनेक्शन स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, या कह लीजिए सिंपल सी बात कि अपना और उनके बीच का जो telepathic connection है वो स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं।
तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि स्ट्रॉन्ग telepathic connection के लिए तीन चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होती हैं। एक, आपका हाईली स्पिरिचुअल होना। अगर बहुत ज़्यादा हाई कनेक्शन चाहिए आपको तो आपको जितना ज़्यादा आप स्पिरिचुअल होते जाएंगे उतना ही ज़्यादा कनेक्शन आपका आपके twin फ्लेम के साथ बढ़ता जाएगा। दूसरा, आपका शिव एंड शक्ति यानी यिंग यांग आपकी एनर्जी बैलेंस होना। और तीसरा, आपका हार्ट चक्रा बैलेंस होना। तो ये तीन चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होती हैं टेलीपैथिकली आपके twin फ्लेम से आपको कनेक्ट करने के लिए और बहुत ही स्ट्रांगली कनेक्ट करने के लिए। और अगर मैं आपसे एक छोटा सा एग्जांपल शेयर करूं तो मैं अपने twin फ्लेम से शुरू से ही काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड, टेलीपैथिकली काफ़ी ज़्यादा कनेक्टेड फील करती थी, लेकिन मैंने अपने twin फ्लेम के साथ अपना थोड़ी टाइम के लिए कनेक्शन खो दिया था जब मुझे मेरे अंदर शिव एंड शक्ति काफ़ी ज़्यादा इम्बैलेंस कंडीशन में आने लग गई थी। शायद बहुत ज़्यादा ओवर मैस्कुलाइन एनर्जी में आ रही थी या फिर मेरी फेमिनाइन ऊर्जा इम्बैलेंस हो रही थी, लेकिन इम्बैलेंस होने की वजह से मैं कुछ टाइम के लिए अपनी twin फ्लेम की एनर्जी को बिल्कुल महसूस नहीं कर पा रही थी। तो उसमें मैंने जब ईश्वर से गाइडेंस मांगी थी तो उन्होंने गाइडेंस गॉड ने मुझे दिया था कि आपका शिव एंड शक्ति, आपकी यिंग यांग ऊर्जा इम्बैलेंस कंडीशन में जा रही है, इसको बैलेंस करने की ज़रूरत है। जब मैंने इसको बैलेंस किया था, मेडिटेशन सेशन लिया था, मैंने मेरी गुरु जो मुझे हील करती हैं उन्होंने ये मेरी ऊर्जा जब बैलेंस कराई थी तो उसके अगले ही दिन से मेरा वापस से सेम कनेक्शन जो मैंने खो दिया था वो वापस आ गया था। तब मैंने इस घटना से मैंने फ़ील किया था कि ये जो यिंग यांग ऊर्जा है इसके बैलेंस होने की वजह से या इसी से हम काफ़ी ज़्यादा अपने twin फ्लेम से कनेक्टेड होते हैं या टेलीपैथिकली या इमोशनली या उनकी ऊर्जा को अपने अंदर फील कर पाते हैं। यही जो यिंग यांग एनर्जी होती है, शिव शक्ति या कह लीजिए मैस्कुलाइन या फेमिनाइन एनर्जी होती है, यही सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होती है हमें हमारे twin फ्लेम से कनेक्ट करने के लिए। और इसके अलावा आपका एम्पैथ होना और आपका स्पिरिचुअल होना, या आपका हार्ट चक्रा एक्टिवेट होना या बैलेंस होना इस चीज़ में और ज़्यादा हेल्प करते हैं। मतलब आपके twin फ्लेम से कनेक्ट करने में आपकी और ज़्यादा हेल्प करते हैं। ओ मेथड बताने से पहले मैं आपको ये तो बता दूँ कि इसकी ज़रूरत क्या है, नहीं तो कुछ लोग कहेंगे कि हमें कोई ज़रूरत ही नहीं है इसको करने की। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जब आप अपने twin फ्लेम से फाइव डी में कनेक्टेड होते हैं या उनकी ट्रू फीलिंग से, उनके ट्रू इमोशन से या जो भी उनके साथ करंट में प्रॉब्लम्स हो रही है या जो भी वो आपके तक, जो आपके बारे में वो ट्रूली फील करते हैं, वो चीज़ें आपको रिसीव होती रहती हैं, तो कभी आप मिसगाइड नहीं होते। अपने twin फ्लेम के साथ फाइव डी में बहुत ही अच्छा कनेक्शन आप फील कर रहे होते हैं, इरिटेट नहीं होते, परेशान नहीं होते। और उनकी करंट एनर्जी, करंट सिचुएशन जानने के लिए आपको कोई रीडिंग लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। काफ़ी टाइम तक उनसे बात ना हो पाने का जो दर्द आपके अंदर एक टाइम के बाद आ जाता है, वो सब भी रिलैक्स, उन सब सिचुएशन में भी आप रिलैक्स फील करते हैं, क्योंकि आपका जो telepathic connection जब स्ट्रांग हो जाता है ना, आपको क्लियर क्लियर फील होता है कि यस, ये एनर्जी आपके twin फ्लेम की है, या इस वक्त आपके twin फ्लेम आपसे बात कर रहे हैं, या फिर इस वक्त आपके twin फ्लेम आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, या वो क्या आपको मैसेज देना चाहते हैं, या वो क्या आपसे कहना चाहते हैं। आप उनसे जो कहना चाहेंगी, आप उन तक अपने मैसेज पहुंचाएंगी या फीलिंग से उनसे बात करेंगी, तो आपको उसका, उनका रिस्पॉन्स भी फील होगा रिटर्न में। इतना ज़्यादा telepathic connection स्ट्रॉन्ग हो जाता है। फिर आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि मुझे जाके ही बात करना है, फ़ोन कॉल से ही बात करना है। आपको उतना ज़्यादा फील नहीं होगा, दूरी फील नहीं होगी बहुत ज़्यादा। आपको लगेगा कि आप लोग हमेशा ही कनेक्टेड हैं एक दूसरे से, हमेशा ही, क्योंकि आप इधर से जो भी कनेक्शन फील करेंगे उधर से उनका रिस्पॉन्स भी आपको फील होगा। हो सकता है कि ऑलरेडी कुछ लोग कनेक्टेड हों, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि उनको कनेक्शन फील नहीं होता, या टेलीपैथी क्या होती है, कैसे टेलीपैथिकली twin से कनेक्ट करते हैं उनको पता नहीं होता, या उनकी एनर्जी समझ नहीं पाते, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो हेल्प करेगा। तो चलिए अब मेथड की बात करते हैं। आपको फर्स्ट क्या करना चाहिए, पहला मेथड, स्क्रीन पे जो आपको मंत्र दिख रहा है, मंत्र है ओम रोम ह्रीम अर्धनारीश्वराय ह्रीम स्वाहा। ये आपको आपके twin फ्लेम से अलाइन करने में हेल्प करती है, आपके twin फ्लेम के साथ आपका फाइव डी कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करती है, आपके अंदर की शिव एंड Shakti को बैलेंस करती है। तो इस मंत्र को चैंट करना है, अपने डीएम की हायर सेल्फ को इनवाइट कर लीजिए मेडिटेशन पोस्चर में बैठ के, और इस मंत्र को चैंट कीजिए और फील करना है कि आप और आपके twin flame harmonious union में है, एक दूसरे के हमेशा साथ हैं और एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। और आप चाहें तो अपने twin फ्लेम के साथ सोल लेवल की मर्जिंग भी फील कर सकते हैं, या जैसे अर्धनारीश्वर होते हैं एक दूसरे के अंदर मर्ज, ऐसी मर्जिंग भी फील कर सकते हैं। ये आपको फील करने की ज़रूरत नहीं होती है, कभी-कभी चैंट करते करते अपने आप ही एनर्जी लेवल पे आपको मर्जिंग अपने आप ही फील होने लगती है।
लगभग 20 से 21 मिनट का ये मेडिटेशन करें, अपने डीएम के हायर सेल्फ को इनवाइट करके मेडिटेशन पोस्चर में बैठ के ही कोई शांत सा म्यूज़िक लगा के आप इस मंत्र को चैंट करते हुए अपने डीएम को विजुलाइज या मर्जिंग फील कर सकते हैं। तो ये प्रोसीजर पहला हुआ। कितने दिन तक करना है? आ, करते जाइए कंटिन्यू बीस इक्कीस दिन में या दस से पंद्रह दिन में आपको अपने आप ही वो एनर्जी वो कनेक्शन फील होने लगेगा, आप खुद रियलाइज़ कर पाएंगे। तो जब तक आपको करना हो आप करें, और जब आपको लगे कि यस आपके अंदर शिव शक्ति बैलेंस होने लग गया है या हो गया है, आप हमेशा कनेक्शन में फील कर रही हैं अपने twin के साथ में, तब आप इसको रोक सकती हैं। बाकी पंद्रह से बीस दिन तक आपको करना चाहिए। दूसरा एंड लास्ट मेथड, जब भी आपको हैवी एनर्जी फील हो, अपने डीएम से थोड़ा सा कनेक्शन आपको फील हो, उनकी हैवी एनर्जी आपको पिक हो रही हो या आपकी बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी आपको आपके डीएम को लेकर के हो, तब आप उनकी फ़ोटो, उनकी कोई पिक ले लें जिनमें उनकी आंखें स्पष्ट दिखती रहें। तो उनकी नज़रों से नज़रें मिला के आप उनकी तस्वीर को देखते हुए जो भी बात कहना चाहते हैं या जो जो कुछ भी आपको प्रॉब्लम है या जो भी आप उनसे क्वेश्चन करना चाहते हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं, आप उनसे क्वेश्चन कर सकते हैं या अपना मैसेज उन तक पहुंचा सकते हैं। उनकी आंखों में आंखें डाल के देखते हुए बिल्कुल बात करें और आपका जो भी मैसेज होगा हंड्रेड परसेंट उन तक पहुंचेगा। या वो उस टाइम पे स्ट्रॉन्ग कनेक्शन आपके साथ फील कर पाएंगे या पर्टिकुलर वो चीज़ जो आप उनको बोल रहे हैं उनके माइंड में डाउनलोड या उनको पिक हो जाएगी आपकी वाइब्रेशन की, यस आप इस टाइप का कुछ बोल रहे हैं उन्हें, या आप कुछ इस टाइप की चीज़ें, इस टाइप का कुछ महसूस कर रहे हैं उनके लिए या बोलना चाहते हैं, ये मैसेजेस उन तक पहुंच जाएंगे और वो उसी हिसाब से आपको रिस्पॉन्स भी जब भी करेंगे तो आपको उसका सोल्यूशन भी कुछ दिन बाद या कुछ टाइम बाद अगर फील हो जाता है तो उनका रिप्लाई भी मिल गया आपको। ये तरीका आप तभी यूज़ करें जब आपको स्ट्रॉन्ग अपने डीएम की मिसिंग एनर्जी फील हो रही हो या आप खुद उन्हें मिस कर रहे हो या न्यू मून फुल मून के आसपास या लूनर इलिप्स या सोलर इलिप्स के आसपास, क्योंकि इस टाइम पे आप अपनी twin से काफ़ी ज़्यादा इमोशनली कनेक्टेड होते हैं तो टेलीपैथिक कनेक्शन स्ट्रांग हो जाता है थोड़ा, और आप इस तरीके से बात करते हैं तो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन हो जाता है। फिर आप अपने मैसेजेस पहुंचा सकते हैं या जो भी आप उनसे बात करना चाहें, या आप दोनों के बीच में कोई भी इशू है, मिसअंडरस्टैंडिंग है तो बात करके इस तरीके से आप क्लियर कर सकते हैं, उनकी तस्वीर में देखते हुए अपना मैसेज पहुंचा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ठीक है, बस आज ये छोटा सा वीडियो और इसमें मैंने दो मेथड आपसे शेयर करे। ये दोनों मेथड यूज़ करके आप अपने डीएम के साथ अपना टेलीपैथिक कनेक्शन, अपना फाइव डी कनेक्शन, अपना इमोशनल कनेक्शन स्ट्रॉन्ग बिल्ड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो गॉड ब्लेस यू ऑल। ओम नमः शिवाय, ओम साई।